गुड मॉर्निंग बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel US virtual campus में स्वागत है। बच्चों, आज का हमारा इस वीडियो सेशन का जो टॉपिक है वह है HUMAN DISEASE. HUMAN DISEASE ये पहले से चल रहा है और ये जो टॉपिक है ये उसी का कंटिन्यूएशन है। आज हम लोग जो टॉपिक पर बात करेंगे वो होगा HUMAN DISEASE, और HUMAN DISEASE में जो टॉपिक होगा वो होगा DEFICIENCY DISEASE. यदि हमारे शरीर में यदि विटामिन की कमी हो जाए तो उससे होने वाले कौन कौन से डिजीज होंगे। डिजीज दो तरह से होते हैं, एक कमी की वजह से और एक अधिकता की वजह से। तो आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग जो बात करेंगे वो टॉपिक होगा कि अगर शरीर में विटामिन की कमी हो जाए तो उससे होने वाले डिजीज कौन कौन से हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आपको एग्जामिनेशन में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको सवाल जरूर और जरूर मिलने वाले हैं। कई तरह के इससे प्रश्न पूछे जाते हैं और हर तरह के जो जीएस आधारित जो एग्जाम्स होते हैं उसमें आपको ये DEFICIENCY DISEASE पर सवाल आने की प्रबल संभावना होती है। तो चलिए बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो सेशन की शुरुआत करते हैं कि विटामिन की कमी से होने वाले कौन-कौन से डिजीज हैं। आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो इस प्रकार से होगा, विटामिन की कमी से, विटामिन की कमी से होने वाले रोग। ठीक है, चलिए इसमें सबसे पहले हम लोग लेते हैं विटामिन ए। विटामिन ए अगर शरीर में अगर कम हो जाए तो इससे क्या-क्या रोग होगा, पहले इस चीज को देखते हैं। पहले विटामिन ए का पहले रासायनिक नाम जान लेते हैं। विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वह है रेटिनॉल। बहुत आसान नाम है ना, और इसको याद करना आसान है। रेटिनॉल मतलब रेटिना, आप इसको ऐसे याद रखें। अब ये रेटिनॉल जो है अगर ये शरीर में कम हो जाए, विटामिन ए की शरीर में अगर कमी आ जाए तो इससे कौन कौन से रोग होंगे। जाहिर सी बात है कि रेटिना मतलब आंख, इसका मतलब है कि इससे जो इसकी कमी से होने वाले जो डिजीज है वो आंखों को प्रभावित करती है। और इसमें जो पहला डिजीज है उसका नाम है ज़ेरोफ्थाल्मिया। इसमें हम लोग जो पहला डिजीज देखेंगे वो होगा ज़ेरोफ्थाल्मिया। ज़ेरोफ्थाल्मिया। चलिए, ये ज़ेरोफ्थाल्मिया मतलब बहुत सुना सुनाया नाम नहीं है, तो पहले ये समझ ले कि ज़ेरोफ्थाल्मिया शरीर के किस भाग को प्रभावित करती है। ठीक है ना, इसका हिंदी में अगर हम लिखना चाहें तो हम ऐसे लिख सकते हैं, ज़ेरोफ्थाल्मिया। ये हमारे आंखों को प्रभावित करती है, इससे प्रभावित होने वाले जो अंग हैं वो आंख है। चलिए, अब ज़ेरोफ्थाल्मिया किसको प्रभावित करती है? आंख को प्रभावित करती है। इस इस डिजीज में होता क्या है? इस डिजीज में होता यह है कि आंख में जो आपका क्या कहते हैं कॉर्निया होता है वो सूख जाता है, मोटा हो जाता है और अपारदर्शी हो जाता है। ठीक है ना, जो कि अगर इसको ट्रीट नहीं किया गया तो ये अंधापन भी पैदा करता है। ज़ेरोफ्थाल्मिया में क्या होता है, चलिए इसमें इसमें क्या सिम्टम है, तो इसमें कॉर्निया, सिंपल सी बात है, इसमें कॉर्निया मोटा एवं अपारदर्शी हो जाता है, अपारदर्शी हो जाता है।
एक तरह से कहें तो कॉर्निया सूख जाता है, ठीक है ना, जो कि अंधापन पैदा करता है, जो कि, ठीक है ना, अंधापन पैदा करता है, जो कि अंधापन पैदा करता है। तो ज़ेरोफ्थाल्मिया हमारे शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? आंख के अंग को प्रभावित करती है। और ये किसके कमी से होता है? तो ये रेटिनॉल विटामिन ए के कमी से होता है। देखिए इसके विटामिन ए की कमी से जो दूसरा जो DESEASE है जो होता है वो है आपका, और उसको कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, उसको कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। नाइट ब्लाइंडनेस ये दूसरा DESEASE है जो कि विटामिन ए की कमी से उत्पन्न होता है। इसमें क्या होता है, देखिए नाइट ब्लाइंडनेस में क्या होता है कि हमारे आंख में जो रॉड्स है, तो रॉड्स में जो विजुअल पर्पल है उसमें कमी आ जाती है, जिसके कारण व्यक्ति को कम रोशनी में दिखाई नहीं देता। नाइट ब्लाइंडनेस से, शब्द से स्पष्ट है, नाइट मतलब रात, मतलब इसको कम रोशनी समझिए, रात मत समझिए। ऐसा नहीं है कि व्यक्ति को रात में नहीं नजर आता है, अगर थोड़ा सा रोशनी कम हो जाए, जैसे कि बहुत शाम के बाद आप देखिएगा कि रोशनी में जब कमी आ जाती है तो इस ग्रसित व्यक्ति को कम रोशनी में दिखाई नहीं देता है। चलिए नाइट ब्लाइंडनेस में क्या होता है, इसमें आंख में, आंख में मौजूद जो रॉड्स, इसको आप ऐसे समझे, नाइट ब्लाइंडनेस में होता क्या है, चलिए इसको थोड़ा सा देख लिया जाए। इसमें रॉड्स, रॉड्स कहाँ होता है, तो आंख में होता है, ठीक है ना। रॉड्स में मौजूद विजुअल पर्पल, विजुअल पर्पल में कमी आती है, कमी आती है, ठीक है ना, जिस कारण, जिस कारण, ठीक है ना, व्यक्ति को, जिस कारण व्यक्ति को कम रोशनी में, कम रोशनी में दिखाई नहीं देता है। चलिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, हम लोगों ने क्या भी देखा, बस यही चीज देखा कि जेरोफ्थाल्मिया और नाइट ब्लाइंडनेस ये विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग है। तीसरा जो रोग हो सकता है, यदि आपके शरीर में विटामिन ए की कमी आ जाए तो आपका जो त्वचा है और हेयर है ना, इसमें ये सूख जाते हैं, है ना, हेयर और स्किन में ड्राइनेस आता है, ठीक है ना, त्वचा और बाल का सूखापन, ये इसकी कमी क्या पैदा करता है, तो त्वचा एवं बाल का सूखापन। इसका मतलब है कि अच्छी त्वचा के लिए, इसका क्या मतलब हम निकाल सकते हैं कि अच्छी त्वचा के लिए, अच्छे हेयर के लिए, केवल आंख के लिए ही नहीं, पहले हम इसको ये समझ लें। हमारा मतलब ये, हम लोग विटामिन ए का मतलब सीधे आंख से लेते हैं, वो तो ठीक है, लेकिन आंख के अलावा यह हमारे त्वचा और हमारे हेयर के लिए भी इंपॉर्टेंट विटामिन है। तो ये विटामिन ए के बारे में बात रहा। चलिए अब हम आते हैं vitamin B complex. Vitamin B complex में जो पहला हम लोग विटामिन लेते हैं जिसकी कमी से जो रोग होते हैं वो होता है, चलिए विटामिन अभी हम लोग चलते हैं बी वन। इसका रासायनिक नाम क्या है, इसका रासायनिक नाम है थाइमीन।
ठीक है ना। चलिए, अगर शरीर में विटामिन बी वन की कमी हो जाए तो इससे होने वाले डिजीज कौन कौन से होंगे, चलिए उस डिजीज को देख लेते हैं। पहला है बेरी बेरी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला है बेरी बेरी। चलिए, बेरी बेरी में होता क्या है इस चीज को पहले हम लोग समझते हैं। इसमें जो नर्व्स होते हैं, नर्व्स हमारे स्नायु जो तंत्र होते हैं, और हार्ट संबंधी प्रॉब्लम उत्पन्न करता है, हार्ट इनलार्ज हो जाता है, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी होगा, ठीक है ना, और तरह तरह की इसमें स्किन संबंधी तो प्रॉब्लम होंगे ही। जितने भी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हैं वो ज्यादातर स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम को वो कॉज करते हैं। तो ये विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है कि नर्व्स और हार्ट को, मतलब ये बेरी बेरी करता क्या है, हमारे नर्व्स और हार्ट को प्रभावित करता है। अगर छोटे शब्दों में कहें, ठीक है ना, तो यह हम बस यही कह सकते हैं कि ये हमारे नर्व्स और हार्ट को प्रभावित करता है, है ना। चलिए, इसमें इस बीमारी में क्या होता है, इस बीमारी में, इस बीमारी में नर्व्स, ठीक है ना, स्नायु तंत्र तथा हार्ट प्रभावित होते हैं। हो सकता है हार्ट फेलियर हो जाए, ठीक है ना, ये भी कॉज है ना, हार्ट फेलियर, हार्ट फेलियर को भी कॉज करता है। हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उसका संबंध विटामिन बी वन से है। इस बीमारी में नर्व्स तथा हार्ट है ना प्रभावित होते हैं। मतलब बेरी बेरी होता क्या है, पहले आप इस चीज को समझें, प्रभावित होता है। चलिए, दूसरा जो चीज है जो ये उत्पन्न कर सकता है वो क्या कर सकता है, एक तो बेरी बेरी हम लोगों ने समझा कि विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है। दूसरा जो होता है इसमें एनोरेक्सिया होता है। इस एनोरेक्सिया क्या कहलाता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये जो दूसरा जो बीमारी पैदा करता है उसका नाम है एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया में क्या होता है ना कि भूख खत्म हो जाता है, भूख मर जाता है, एक तरह से भूख नहीं लगता है। इस बीमारी में अगर सिंपल भाषा में बात करें, इस बीमारी में भूख समाप्त हो जाता है, भूख नहीं लगता है। भूख नहीं लगना को एनोरेक्सिया कहते हैं, ठीक है ना। इस बीमारी में भूख खत्म हो जाता है। चलिए, तो ये जो चीज है ये विटामिन बी वन की कमी से हुआ। विटामिन बी टू, अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारा हमारा अगला जो है वो देखते हैं कि विटामिन बी टू की कमी से कौन कौन से रोग होते हैं। विटामिन बी टू, इसको राइबोफ्लेविन कहा गया है, ठीक है ना, इसको कहा गया है राइबोफ्लेविन। चलिए चलिए तो देखते हैं कि विटामिन बी ए टू की कमी से कौन कौन से डिजीज होते हैं। चलिए इसमें देखिए, इसमें जो डिजीज होता है उसको कहते हैं किलोसिस और ग्लोसाइटिस। ये तो टर्म्स हो गए, लेकिन जो जीएस में ना इतना आ, मतलब मेडिकल टर्म्स नहीं पूछता है, बस आपको सिम्टम्स दे देगा, हाथ पांव फूल जाएगा, बाल झड़ जाएंगे, त्वचा में खुदरापन आएगा, मतलब इस तरह के सब सवाल आते हैं, है ना। टर्म्स को परहेज करता है एग्जाम जो है ना, वो टर्म्स को परहेज करता है। हालांकि इस बीमारी, ये जो बीमारी जो उत्पन्न करते हैं उसका नाम है किलोसिस और ग्लोसाइटिस। चलिए, तो ये किलोसिस क्या होता है, पहले इस पहले बीमारी को देखते हैं। इसका नाम है किलोसिस।
ठीक है ना। कहीं कहीं आपको चिलोसिस भी ये उच्चारण में नजर आएगा। चलिए, इसमें किलोसिस में होता क्या है, है ना, इसमें देखिए ये हमारा जो ओठ है, तो विटामिन बी टू की कमी से ओठ पर छाले पड़ जाएंगे और ये मुंह का कोना फट जाएगा, ठीक है ना। चलिए, और ग्लोसाइटिस में क्या होता है, इस जीभ, जीभ पर छाले पड़ जाते हैं। यानी कि सवाल ऐसे भी दे सकता है कि विटामिन बी टू की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आप इसको सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि मुंह में छाले पड़ना, मुंह का मतलब ये ओठ वगैरह सब आ जाता है, ठीक है। तो चलिए, तो किलोसिस में होता क्या है, इसमें <clears throat> इसमें ओठ पर छाले पड़ जाते हैं, ओठ पर छाले पड़ जाते हैं, पहला तो चीज ये है। अच्छा, दूसरा चीज क्या है, मुंह का जो कोना है ना फट जाता है, <clears throat> मुंह का कोना, ठीक है ना, फट जाता है, ठीक है ना, तो इसको हम कहते हैं किलोसिस कहते हैं। चलिए, इसको सरल भाषा में कहते सकते हैं कि विटामिन बी टू की कमी से, ठीक है ना, मुंह में छाले पड़ जाते हैं, इसको सिंपल भाषा में ऐसे भी कह सकते हैं। जो दूसरा जो DESEASE है जो कि ये पैदा करता है, इसका नाम है ग्लोसाइटिस। चलिए हम लोग टर्म्स भी देख लेते हैं, ग्लोसाइटिस। चलिए, ग्लोसाइटिस में क्या होता है, इसमें जीभ में छाले पड़ते हैं, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, इसमें जीभ में छाले पड़ते हैं, इसमें जीभ में छाले पड़ते हैं, ये ग्लोटाई, ये ग्लोसाइटिस इसको कहते हैं, ठीक है ना। तो मोटा मोटी कह सकते हैं कि विटामिन बी टू की कमी से हम ऐसे कह सकते हैं कि इसमें है ना मुंह में छाले पड़ जाते हैं, मुंह में छाले पड़ जाते हैं, बस ये एक ओवरऑल बात रहा, ये सारे बातों का निचोड़ रहा, ठीक है ना, कि विटामिन बी टू की कमी से क्या होता है, तो मुंह में छाले पड़ जाते हैं। अब उसको अगर आपको अलग अलग कहना है तो आप किलोसिस और ग्लोसाइटिस के नाम लेकर के कह सकते हैं। चलिए, इसके बाद आते हैं विटामिन बी थ्री। देखते हैं कि बी थ्री की कमी से क्या रोग होता है। आज हम लोगों का ये जो वीडियो सेशन है वो DESEASE से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट ये है और इससे रिलेटेड सवाल आपको बारंबार देखने को मिलेंगे। चलिए, विटामिन बी थ्री की कमी से क्या होता है, तो इसकी कमी से पेलेग्रा होता है। पहले एक ही रोग लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इसके कमी से, इसके कमी से कौन सा रोग होता है, तो इसके कमी से होने वाले रोगों का नाम है पेलेग्रा। इसके कमी से होने वाले रोग का नाम है पेलेग्रा। चलिए देखते हैं कि पेलेग्रा में होता क्या है, पेलेग्रा का लक्षण क्या है, पेलेग्रा के सिम्टम्स को हम लोग अभी देखते हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए इसमें क्या, इस बीमारी को कहा गया four D symptom, four D syndrome, ठीक है ना। चलिए पेलेग्रा को, पेलेग्रा को, ठीक है ना, फोर डी सिंड्रोम कहा गया है, फोर डी सिंड्रोम कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, चलिए पेलेग्रा में होता क्या है पहले इस समझ लेते हैं। देखिए इसमें चार डी वाले वर्ड है, एक नाम है डर्माटिटिस। इसमें होता क्या है, पेलेग्रा का पहचान क्या है, लक्षण क्या है पेलेग्रा का, थोड़ा सा लक्षण देख लेते हैं। पेलेग्रा में होता क्या है, तो इसमें पहला चीज आपको मिलेगा डर्माटिटिस।
ये इंग्लिश नाम है, लेकिन ये याद रखना आसान है, मुश्किल नहीं है, है ना, इंग्लिश से नहीं भागना चाहिए। डर्माटिटिस, डर्माटिटिस में होता क्या है, इसमें स्किन में ना पूरा घाव, फोड़ा, फुंसी, पूरा बॉडी एक जीमा जैसा हो जाएगा, एक जीमा युक्त हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें पूरे शरीर में, पूरे शरीर में है ना घाव, फोड़ा फुंसी, फोड़ा फुंसी हो जाता है, इसको कहते हैं डर्माटिटिस। डर्मा का मतलब त्वचा है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि पूरे शरीर में आपका फोड़ा फुंसी घाव है ना, शरीर एक जीमा जैसा हो जाता है, शरीर में, पूरे शरीर में एक जीमा हो जाता है। इसको ऐसे कह सकते हैं पूरे शरीर में एक जीमा है ना, वो शरीर चमड़ा का रोग है, एक जीमा हो जाता है। इसको सरल भाषा में हम बताना चाहते हैं। एक तो इसका लक्षण है डर्माटिटिस, इसके दूसरा लक्षण क्या है भाई, तो इसको कहते हैं डिमेंशिया, इसको कहा जाता है डिमेंशिया। चलिए डिमेंशिया में क्या होता है, देखिए डिमेंशिया में ना मानसिक विकार आता है ना, मेंटल डिसऑर्डर, ये तरह तरह के मेंटल रोगों को ये पैदा करता है। तो पहला लक्षण क्या है, डर्माटिटिस है। दूसरा लक्षण क्या है, डिमेंशिया है, है ना, इसको कहते हैं मानसिक बीमारी। डिमेंशिया में क्या होता है, तो व्यक्ति को मानसिक बीमारी होती है। चलिए तीसरा इसमें है ना डायरिया, तीसरा इसमें है डायरिया। चलिए डायरिया में क्या होता है, बार बार आपको दस्त लगता है, है ना, बार बार दस्त लगना डायरिया कहलाता है। बार बार इसमें दस्त का अनुभव होता है। और इसको अगर नहीं ठीक किया गया, ठीक है ना, इस चीज को अगर नहीं ठीक किया गया तो चौथा होता है डेथ, मृत्यु, है ना। इसलिए पेलेग्रा को कहा, क्या कहा गया है, देखिए D for dermatitis, D for dementia, D for diarrhoea और डी फॉर डेथ। इसलिए इस बीमारी को कहा गया है फोर डी सिंड्रोम। इसको क्या कहा गया है, फोर डी सिंड्रोम। यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस बीमारी को फोर डी सिंड्रोम कहा जाता है, तो वह है पेलेग्रा। तो ये विटामिन बी थ्री के कमी से होता है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो हमारा अगला जो विटामिन है वो है विटामिन बी नाइन, जो कि डिजीज को पैदा करता है। इसको कहते हैं फॉलिक एसिड। इस बीमारी को, सॉरी, इस विटामिन को कहा जाता है फॉलिक एसिड। अब हमें यह देखना है कि फॉलिक एसिड की कमी के कारण कौन से रोग होते हैं। तो प्रेग्नेंट जो महिलाएं होती हैं, प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ये जो विटामिन है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉलिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है, क्योंकि इसके कमी से है ना जो प्रेग्नेंट महिलाओं में ना मेगालोब्लास्टिक एनीमिया हो जाता है। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में होता क्या है, इसमें आरबीसी, जो आरबीसी ब्लड में होता है ना, उसका आकार बढ़ जाता है और ये डेंजरस साबित होता है, ठीक है ना। ये एनीमिया को जन्म देता है जिसका नाम है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। तो विटामिन बी जिसको आम भाषा में हम लोग फॉलिक एसिड भी कहते हैं, ठीक है ना। तो इससे होने वाले रोग का नाम क्या है भाई, इससे होने वाले रोग का नाम है जिसको हम कहते हैं मेगालो, अगर ये कमी रहा तो मेगालो, ठीक है ना, ब्लास्टिक नाम ही है ऐसा आपको पढ़ना होगा, एनीमिया, ठीक है ना। ये किसमें होता है, तो ये ये प्रेग्नेंट है ना, प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है। तो ये प्रेग्नेंट वुमेन में ये डिजीज होता है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। इसमें होता क्या है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में होता क्या है, इसमें इसमें आरबीसी, ठीक है ना, का आकार बढ़ जाता है, का आकार बढ़ जाता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं क्या कि आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है ना, हमारे आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है, केंद्रक नहीं होता है। लेकिन मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में क्या होता है, आरबीसी न्यूक्लिएटेड हो जाता है, केंद्रीकृत हो जाता है, ठीक है ना। इसमें आरबी इसमें इस मतलब इस रोग में आरबीसी में, ठीक है ना, न्यूक्लियस मौजूद हो जाता है, न्यूक्लियस आ जाता है, ठीक है ना, मतलब आरबीसी न्यूक्लिएटेड हो जाता है। इसको सरल भाषा में कहें तो आरबीसी न्यूक्लिएटेड होता है, जिसके कारण ऑक्सीजन की जो कैरिंग कैपेसिटी है उसमें कमी आ जाती है। तो टोटल भाषा हम कैसे कहेंगे कि फॉलिक एसिड की कमी के कारण मेगालोब्लास्टिक एनीमिया इतना भी नहीं देता है, कभी-कभी एनीमिया भी दे देता है। तो आप कह सकते हैं कि फॉलिक एसिड की कमी के कारण एनीमिया होता है और इसका पूरा नाम है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। इसमें होता क्या है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया में आरबीसी का जो साइज है वो बढ़ जाता है, आरबीसी न्यूक्लिएटेड हो जाता है। आरबीसी का मेन काम है ऑक्सीजन परिवहन करना। जब न्यूक्लिएटेड हो जाएगा तो इसमें ऑक्सीजन की कैरिंग जो कैपेसिटी है, ऑक्सीजन जो ले जाने की क्षमता है उसमें कमी आती है और ये कई तरह के ये सीरियस प्रॉब्लम को कॉज करता है। तो ये विटामिन बी नाइन के कमी के कारण है। चलिए विटामिन बी ट्वेल्व, अगला हमारा जो है वो है विटामिन बी ट्वेल्व। देखते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण कौन सा डिजीज होता है। इसको कहते हैं साइकोबालमिन। इसका जो रासायनिक नाम है वो है साइकोबालमिन। चलिए <clears throat> अगर किसी के शरीर में अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है तो इससे होने वाले रोग का नाम है पर्निशियस एनीमिया। देखिए विटामिन बी नाइन की कमी कौन सा एनीमिया पैदा करता है, तो इसको कहते हैं मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। विटामिन बी अगर ट्वेल्व की कमी से इसमें होने वाले रोग का नाम है पर्निशियस एनीमिया, ठीक है ना, पर्निशियस एनीमिया जिसको रक्त अल्पतता भी कहते हैं, ठीक है ना, एनीमिया। ये पर्निशियस एनीमिया होता है और इसमें लंबे समय तक ना खून की कमी होती है। पर्निशियस एनीमिया में लंबे समय तक खून की कमी होती है, बस आप इसको ये समझ लें। तो ये विटामिन बी नाइन और बी ट्वेल्व ये दोनों तरह के जो विटामिन हैं इनकी कमी के कारण एनीमिया होता है। एक के कारण मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होता है और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण पर्निशियस एनीमिया होता है, जिसको आप रक्त अल्पतता भी कहते हैं, रक्त अल्पतता। और ये भी बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है पर्निशियस एनीमिया। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं विटामिन बी, विटामिन सी। देखते हैं कि विटामिन सी की कमी के कारण कौन से रोग होते हैं।
चलिए, विटामिन सी की कमी के कारण कौन से रोग होते हैं, पहले इसको समझ लेते हैं। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वह है स्कर्वी एसिड, वह है स्कर्वी एसिड है। चलिए, ये जो रोग जो पैदा करता है इसका नाम है स्कर्वी, ठीक है ना, इसका नाम है स्कर्वी। स्कर्वी में होता क्या है पहले हम ये समझ लेते हैं। स्कर्वी का लक्षण क्या है? इसका लक्षण यही है कि गम मतलब मसूड़ा से खून गिरने लगेगा, दांत टूटने लगेंगे, जो शरीर का जो वेट होगा वो कम हो जाएगा, और शरीर में यदि कोई घाव हो जाता है ना तो घाव वो जल्दी ठीक नहीं होगा। स्कर्वी का यही पहचान है। यदि किसी बच्चे को अगर स्कर्वी है, किसी व्यक्ति को अगर स्कर्वी है, तो इसका मतलब है कि उसके मसूड़ों से, दांतों से खून बहता है, ठीक है ना। तो स्कर्वी की क्या क्या लक्षण है, इसके लक्षण को थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, सिम्टम्स को देख लेते हैं, ठीक है ना। इसमें मसूड़ों से, इसमें मसूड़ों से खून बहता है, सरल भाषा में बात कर रहे हैं, खून बहता है, दांत टूटने लगते हैं, दांत लूज हो जाता है, दांत टूटने लगते हैं, क्योंकि दांत कमजोर हो जाएगा। चलिए, और क्या होगा इसमें, है ना, भार में कमी आती है, वेट घट जाता है, भार में कमी आती है। चलिए, इसके बाद और क्या होता है, है ना, घाव जल्दी ठीक नहीं होते हैं, घाव जल्दी, यदि शरीर में कोई घाव हो जाए तो जल्दी ठीक नहीं होते हैं। तो ये स्कर्वी की बात हो गई। चलिए, विटामिन, अब हम आते हैं डी, है ना। ये सारे अभी इसको कैसे ठीक करेंगे, इसके स्रोत क्या होंगे, इसके लिए अलग से वीडियो। अभी हमारा ये जो वीडियो है ये केवल डिजीज तक ही सीमित है, मतलब कि अगर विटामिन सी की कमी हो जाए तो इससे क्या होगा, तो इससे स्कर्वी होगा। स्कर्वी का पहचान क्या होगा कि स्कर्वी किसी व्यक्ति को स्कर्वी है तो इसका मतलब है कि <clears throat> मतलब, मसूड़ों से खून आएगा, दांत से खून गिरेगा, दांत टूट के गिरेगा, भार में कम, वेट में कमी आएगी, जाहिर सी बात है। और जो वुंड होगा, अगर शरीर में कोई घाव हो जाता है तो वो जल्दी ठीक नहीं होगा। ये मतलब ये केवल डिजीज रिलेटेड बात है। अब विटामिन सी पाया जाता है खट्टे फलों में, विटामिन सी के और क्या प्रॉपर्टीज हैं, ये सारे चीज अलग से वीडियो इसके लिए होंगे। ये वीडियो का संबंध केवल बीमारी से है। चलिए हम, हम आते हैं विटामिन डी की तरफ। हमारा अगला जो है वो है विटामिन डी। देखते हैं कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है। विटामिन डी को कहा गया कैल्सीफेरॉल, इसका जो रासायनिक नाम है वह है कैल्सीफेरॉल, इसका जो नाम है वह है कैल्सीफेरॉल। देखिए विटामिन डी के कमी के कारण होता है बच्चों में, इससे में जो रोग होता है ना, तो रोग दो तरह से होता है इसमें, ठीक है ना। चलिए, इसमें रोग पहला क्या होता है, रोग तो भाई बच्चों में रिकेट्स हो जाते हैं, ये बहुत सुना सुना या नाम है, रिकेट्स हो जाते हैं। रिकेट्स में क्या होता है ना, अगर किसी बच्चे को रिकेट्स हो जाता है तो इसमें होता क्या है, हड्डियां सॉफ्ट हो जाता है, एकदम मुलायम हड्डी हो जाएगा, और भार के कारण है ना हड्डी टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, क्योंकि बॉडी का तो वेट है, बॉडी के सॉफ्ट हड्डियां सॉफ्ट हो जाती हैं और डिफॉर्म और टेढ़े मेढ़े हो जाती हैं। इसमें हम ऐसे कर सकते हैं, इसमें हड्डी ठीक है ना, सॉफ्ट हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है और भार के वजह से, एवं शरीर के भार के वजह से, शरीर के भार के कारण, ठीक है ना, ये डिफॉर्म्ड टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, ठीक है ना। इसको इंग्लिश में कहते हैं डिफॉर्म्ड, मतलब टेढ़ा हो जाता है। इसको सरल भाषा में समझिए, टेढ़ा हो जाता है। तो बच्चों में जो होने वाला रोग है वो है रिकेट्स। लेकिन अगर बड़े व्यक्ति में, अगर एडल्ट में अगर विटामिन डी की कमी हो जाए तो इससे जो रोग होता है ना वो होता है बड़ों में। वयस्क में क्या होता है, बच्चों का रोग है ये, एक्चुअली बच्चों का रोग तो रिकेट्स है, ये बच्चों में होता है, थोड़ा ध्यान दिया जाए। ये जो रोग होता है वो बच्चों में होता है। बड़ों में अगर ये अगर कमी हो जाए तो बड़ों में होता है ओस्टोमलासिया। ओस्टोमलासिया जो रोग का नाम है वो है ओस्टोमलासिया। ओस्टोमलासिया में होता क्या है, इसमें डिमिनरलाइजेशन हो जाता है बोन्स का। एक्चुअली जानते हैं विटामिन डी की कमी के कारण जो यूरिन से ना कैल्शियम आयन बह जाता है, आप ऐसे समझिए शरीर में कैल्शियम डिपॉजिट हो नहीं पाता है। तो अगर ये बच्चों में अगर ये रहा तो रिकेट्स पैदा करेगा, ठीक है ना, और यदि बड़ों में रहा तो ओस्टोमलासिया पैदा करेगा। बड़ों का जो रोग है वो ओस्टोमलासिया इसका नाम है। इसमें क्या होता है, ठीक है ना, विटामिन डी की कमी क्यों होती है, तो विटामिन डी की कमी की वजह से, विटामिन डी के कमी के कारण, सॉरी, विटामिन डी के कमी के कारण, ठीक है ना। चलिए क्या होता है भाई, तो इसमें आ, कमी के कारण यूरिन के रास्ते, यूरिन के माध्यम से, यूरिन के माध्यम से कैल्शियम आयन, ठीक है ना, बह जाता है, बह जाता है एवं शरीर में, एवं शरीर में जमा नहीं हो पाता है, ठीक है ना, जमा नहीं हो पाता है, जिसके कारण रिकेट्स होते हैं और ओस्टोमलासिया होता है। और यही कमी जो क्या पैदा करता है, तो बच्चों में जो, बच्चों का जो रोग है वो रिकेट्स पैदा करता है और बड़ों में ओस्टोमलासिया पैदा करता है। चलिए, तो ये विटामिन डी की कमी से होने वाले रोग है। अब हम आते हैं विटामिन ई। अब हमारा अगला जो है ना वो है विटामिन ई। विटामिन ई का जो नाम है वो है टोकोफेरॉल, कैल्सीफेरॉल और टोकोफेरॉल। आसान है, याद रखना आसान है। कैल्सीफेरॉल हुआ विटामिन डी और टोकोफेरॉल हुआ विटामिन ई। देखिए, हालांकि अभी तक ये सत्यापित नहीं हुआ है। स्टर्लिटी किताबों में आपको मिलता है कि विटामिन ई की कमी से नपुंसकता होता है, लेकिन ह्यूमन में अब ये कंफर्म नहीं हुआ है। एक्चुअली ये जो नपुंसकता होता है विटामिन ई की कमी के कारण ऐसा चूहों में होता है, ठीक है ना। चलिए, इस, इसमें रोग कौन से होते हैं, ये कौन से रोग को जन्म देता है विटामिन ई की कमी, तो ये देता है स्टर्लिटी, इसको कहते हैं इंग्लिश में स्टर्लिटी, जिसको आप हिंदी में कहते हैं नपुंसकता। लेकिन ह्यूमन में नहीं, रैट्स में, ठीक है ना। ये, ये जो चीज होते हैं ना, ये चूहों में होते हैं। अगर चूहा में अगर विटामिन ई की कमी हो जाए तो स्टर्लिटी पैदा करेगा। ह्यूमन में, ह्यूमन में स्टर्लिटी कंफर्म नहीं है, स्टर्लिटी कंफर्म्ड नहीं है, बस आप ऐसे समझे। हालांकि बहुत सारे स्रोतों में मिलेगा कि ये इसमें इसकी कमी से लोगों में, मनुष्य में स्टर्लिटी होता है, लेकिन ऐसा अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया है। ह्यूमन में स्टर्लिटी कंफर्म्ड नहीं है, बस आपको ये दिमाग में रखना है। चलिए विटामिन, अब इसके बाद हम आते हैं, ये हमारा जो था ये विटामिन ई था जिसका नाम था टोकोफेरॉल। चलिए अब हम आते हैं विटामिन के। हमारा अगला जो है वो है विटामिन के, जिसको कहते हैं फिलिक्विनोन, है ना, इसको कहते हैं फिलिक्विनोन, क्विनोन, ठीक है ना। चलिए फिलिक्विनोन इसको कहते हैं, इसका रासायनिक नाम है जो फिलिक्विनोन है। इसकी कमी से क्या होता है, यदि किसी के शरीर में यदि विटामिन के की कमी हो जाए तो इससे जो होने वाले रोग हैं, वो रोग का नाम कुछ है नहीं, हैमरेज होता है। हैमरेज में होता क्या है कि इसमें जब रक्त बहता है तो रक्त का थक्का नहीं जमता। मोटा मोटी भाषा में कह लें कि विटामिन के की कमी के कारण इससे जो रोग होने वाले हैं, रोग क्या होता है, इस विटामिन की कमी के कारण, इस विटामिन की कमी के कारण, ठीक है, रक्त का रक्त का थक्का नहीं बनता है, जो कि होना चाहिए, है ना। अगर विटामिन के की कमी हो जाए तो रक्त बहेगा तो बहता चला जाएगा। तो बच्चों आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग ने देखा कि विटामिन की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं, ठीक है। अब विटामिन ए की कमी आपको जेरोफ्थाल्मिया और नाइट ब्लाइंडनेस पैदा करता है। इसके अतिरिक्त आपका जो त्वचा और हेयर जो है वो सूख जाते हैं, मतलब उसमें ड्राइनेस आ जाता है। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, एनोरेक्सिया होता है। विटामिन बी टू की कमी के कारण मुंह में छाले पड़ जाते हैं। विटामिन बी, इसके बाद हम लोगों ने बी थ्री पढ़ा, जिसके कमी के कारण पेलेग्रा होता है। और पेलेग्रा में होता क्या है, इसमें होता है डिमेंशिया, डायरिया, डर्माटिटिस और डेथ। इसलिए इस बीमारी को ना फोर डी डिसीज कहा गया है, फोर डी सिंड्रोम कहा गया है। इसके बाद विटामिन सी की कमी से हम लोगों ने क्या देखा, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। स्कर्वी में क्या होता है, मुंह से खून आते हैं, मसूड़ों से खून आते हैं, दांत ढीले पड़ जाते हैं, जल्दी घाव सूखते नहीं हैं। विटामिन डी की कमी से क्या होता है, तो इसमें रिकेट्स होता है और ऑस्टियोमलासिया होता है। ओस्टियो, आप इसको ओस्टियो में ई आप डाल दें, ओस्टियो, इसमें आप ई ऐड करके पढ़िएगा, ठीक है ना। आप इसमें ई ऐड, ओस्टियो, ठीक है ना, टीओ टीओ ऐसे पढ़िएगा ना, ओ के बाद आप ई ऐड कर लीजिएगा, ओस्टियो। इसको साफ लिख लिया जाए, बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज है। ओस्टियोमलासिया, हड्डी, ओस्टियो का मतलब हड्डी होता है। इसका अगर रूट वर्ड पर जाएंगे तो इसको मिलेगा ओस्टियोमलासिया, ठीक है। यहां भी हम सुधार सकते हैं, इसको कहेंगे ओस्टियो, ओस्टियो का मतलब हड्डी से है, ठीक है ना, ओस्टियो मलासिया, ठीक है। तो विटामिन, इसके बाद हम लोगों ने देखा कि विटामिन ई की कमी के कारण चूहों में स्टर्लिटी होता है, हालांकि मैन में ये जो चीज़ है वो कंफर्म नहीं है। इसके बाद हम लोगों ने देखा कि विटामिन के की कमी से, है ना, हेमरेज होता है। हेमरेज में होता क्या है, इसमें ब्लड से ब्लड बहता है तो थक्का नहीं जमता है, ठीक है। तो आज का हमारा ये वीडियो सेशन इतना ही रहा। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अपने विचार को जरूर बॉक्स में दें। इसके लिए बॉक्स खुले हुए हैं, कमेंट सेक्शन के बॉक्स खुले हुए हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको इमीडिएटली सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि यही यही आपका जो छोटा सा जो वर्क होगा हमारे लिए एक बहुत बड़ा मोटिवेशन होगा, आगे वीडियो बनाने के लिए हमें मोटिवेट करेगा। आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.